कर्नाटक, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश के तर्ज पर अब बिहार में भी जो उद्योगपति हैं उनको निवेश के लिए बुलाया जा रहा है और इसी को देखते हुए बिहार सरकार और उद्योग विभाग ने बिहार बिजनेस समिट 2023 का आयोजन किया है। दो दिवसीय इस समिट के लिए जो है तैयारियां पूरी की गई हैं और बिहार सरकार का जो उद्योग विभाग है उसने प्रयास किया है कि जो उद्योगपति हैं उनको बिहार की समझ हो और वो किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे निवेश कर सके, किस तरीके से लोगों को नौकरी मिल सके, रोजगार मिल सके और किन किन सेक्टरों में लोगों को रोजगार, लोगों को नौकरी मिल सकती है, रोजगार मिल सकती है, बिहार की सरकार की तरफ से क्या सुविधाएं दी जा रही है, तमाम तरह की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे उद्योगपतियों को बताई जाए, बत, बताई जाएगी। ये जो ज्ञान भवन है ये ये इसका ग्राउंड फ्लोर है और एक विशाल का जो है यहाँ पे जो है होर्डिंग आउटलोड आउटलेट्स लगाए गए हैं और लोग जो है यहाँ पे जब आज से जब समिट शुरू होगा तो लोग यहाँ पे आएंगे। एक हम आपको समझाए समझाने का प्रयास करेंगे करते हैं कि आखिर बिहार सरकार ने ये समझाया है कि अगर बिहार में आप रोजगार के लिए आते हैं तो यहाँ पे जो कनेक्टिविटी है, जो संपर्कता है वो काफ़ी अच्छी है। जो बिहार के बाहर जो जो राज्य है जैसे झारखंड है, उत्तर प्रदेश है, तो जैसे गोपालगंज में अगर आप आना चाहते हैं, इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बताया गया है कि गोपालगंज के बगल में गोरखपुर एयरपोर्ट है। अगर आप बक्सर भोजपुर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वाराणसी एयरपोर्ट है। अगर आप बांका, मुंगेर और भागलपुर में निवेश करना चाहते हैं तो देवघर एयरपोर्ट है। अगर आप किशनगंज, अररिया, पूर्णिया में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बागडोगरा एयरपोर्ट है। और अगर आप अगर आप जहानाबाद, अरवल में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो गया एयरपोर्ट है। यानी समझाने की कोशिश की गई है कि बिहार में सड़कें अच्छी हैं, बिहार में बिजली अच्छी है, बिहार में का जो श्रम संसाधन है वो अन्य राज्यों के मुकाबले वो ज़्यादा स्किल्ड है, ज़्यादा सस्ता है, यानी बिहार पूरी तरीके से निवेश के लिए तैयार है। साल 2024 में लोकसभा चुनाव होना है, लेकिन उससे पहले बिहार सरकार की कोशिश है कि जो सरकारी नौकरी है इनके माध्यम से जितना रोजगार हो वो तो दिया जा सके। इसके साथ साथ बिहार को लेकर के जो परसेप्शन है कि बिहार में रोजगार नहीं हो सकता है, बिहार लैंड लॉक्ड स्टेट है, इस लिहाजा यहाँ पे बड़े स्तर पे पूंजी विनिवेश नहीं किया जा सकता है। इन सारे परसेप्शन को, गलत परसेप्शन को दूर करने के मकसद से और उद्योगपतियों के सामने अपनी बात रखने के मकसद से इस तरह का कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया है। और उम्मीद है कि जब कल आखिरी दिन होगा और आखिरी सत्र होगा तो बिहार के लिए एक बड़ी खुशखबरी सुनने को मिलेगी। कैमरा पर्सन श्याम के साथ प्रीतम कुमार, kashish news, पटना।